Hello student, welcome to our YouTube channel ICSE Math. आज हम शुरू करने वाले हैं अभी Playing with number चैप्टर, ठीक है। Playing with number चैप्टर के अंदर देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या होगा अभी इस Exercise के अंदर, 4A Exercise के अंदर। In the two digit number the unit digit is 4 times the 10 digit and the sum of the digit is 10, find number. आप स्टेटमेंट में कंफ्यूज हो जाओगे, इस टाइप की स्टेटमेंट्स मिलेंगी इस क्वेश्चन के अंदर, इस टाइप के, इस Exercise में, इस टाइप के क्वेश्चन में। तो आपने स्टेटमेंट को कैसे समझना और कैसे इस क्वेश्चन को करोगे, ध्यान से देखिए आपको क्या बोला है। In the two digit number, two digit, two digit number दिया आपको भी, कोई भी टू डिजिट नंबर ले लीजिए। मैं यहाँ पे आपको पहले समझा रहा हूँ क्वेश्चन में क्या करना है, इजीली देखो ध्यान से बस। आप यहाँ पे टू डिजिट नंबर कोई भी ले लो जिसमें दो डिजिट हो, जैसे मैंने 23 ले लिया भाई, क्या ले लिया, 23 ले लिया मैंने एक टू डिजिट नंबर। अब इसमें देखो ये वाला जो डिजिट होता है ना, ये लास्ट वाला पीछे वाला, इसको बुलाते हैं हम यूनिट डिजिट। क्या बुलाते हैं वैसे हम इसे बुलाते हैं यूनिट डिजिट, ठीक है। और इसे बुलाते हैं हम 10 डिजिट, 10 प्लेसेस भी बुला देते हैं, 10 प्लेसेस डिजिट भी बुला देते हैं। इनको लिख कैसे सकते हैं भाई? अब हम यहाँ पर देखिए इसे, इसे यूनिट डिजिट बुलाएंगे, इसे 10 प्लेसेस। अगर मैं बोलूँ इसका नंबर बना दो भाई, क्या बना दो इसको, नंबर में लिखो कंप्लीट करके, तो देखो टू जो 10 प्लेसेस पे होती है उसको 10 से मल्टीप्लाई कर दे भाई, यहाँ पे 2 इंटू टेन कर देंगे, प्लस में 3 1 यूनिट प्लेसेस पे इसको एज it is लिखते हैं। देखो 2 इंटू टेन कितना हो जाएगा, 20 प्लस में 3 इक्वल टू 23। ऐसे नंबर बनाते हैं। तो ध्यान रखना है जो लास्ट टर्म होती है पिछले वाली इसको यूनिट डिजिट बुलाते हैं, और जो अगले वाली होती है उसको 10 प्लेसेस डिजिट बुलाते हैं, ठीक है भाई। ऐसे एक नंबर बनता है और इसको 10 से मल्टीप्लाई करके 2 को और प्लस में 3 जोड़ देते हैं तो पूरा बन जाता है। 10 प्लेसेस वाले को ही हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, याद रखना है 10 प्लेसेस डिजिट पे जो होगी अगले वाली ये, इसको 10 से ही मल्टीप्लाई करेंगे। अब क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले क्या बोला है, in the two digit, two digit number the unit digit is 4 times the 10 digits. जो यूनिट डिजिट है ना वो 10 डिजिट की क्या है, 4 टाइम्स है। तो पहले 10 डिजिट मान लेते हैं यहाँ पे, देखिए लिखते हैं यहाँ पर let us consider, मान लेते हैं let us consider 10 digit, 10 places digit, या फिर बोल सकते हैं 10 डिजिट नंबर, 10 डिजिट ले लेते हैं यहाँ पे, 10 डिजिट, टेंस डिजिट बोल देते हैं इसको यहाँ पर। तो मान लेते हैं भाई यहाँ पर इसको x मान लिया, क्या मान लिया भाई, x मान लिया। अब let us consider कौन से वाला भाई, यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट है जो आपका वो क्या हो जाएगा, यूनिट डिजिट क्या हो जाएगा, देखो ध्यान से क्या बोला, unit digit is 4 times, unit digit 4 times हो जाएगा किसका, 10 का। 10 ये है, 10 डिजिट तो x मानना है, तो यूनिट डिजिट इसका 4 टाइम यानी कि 4x। टाइम्स का मतलब मल्टीप्लाई होता है, तो आपने 4 टाइम्स कर देना, इसको मल्टीप्लाई कर देना भाई इजीली, ठीक है। जो बोला है वही करना है, यूनिट डिजिट को 4 टाइम्स करना है 10 डिजिट के। यहां तक होने के बाद फिर देखिए क्या बोला है, the sum of the 10 digit is 10, और इन दोनों को जोड़ देंगे अगर, क्या बोला है, the sum of the digit is, इन दोनों डिजिट का जो सम है वो कितना भाई 10 है, इन दोनों को जोड़ लो भाई यहाँ पर, तो x प्लस में 4x is equal to किसके हो जाएगा भाई, ये 10 के हो जाएगा। ये हमारा इस कंडीशन से बना, आप यहां पर ये भी लिख सकते हो अकॉर्डिंग टू कंडीशंस, ठीक है, अकॉर्डिंग टू कंडीशन करके आप ये भी लिख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। अब ये करने के बाद देखिए आपको क्या करना है, फाइंड नंबर, नंबर निकालना था, लेकिन नंबर निकालने से पहले आपको नंबर बनाना पड़ेगा। और नंबर बनाने के लिए मैंने ये देखो ये दिया था, यूनिट डिजिट ये मानी थी, टेन डिजिट ये मानी थी। नंबर बनाने के लिए आपको ये करना पड़ता है, टेन डिजिट को टेन से मल्टीप्लाई प्लस में यूनिट डिजिट ऐड करनी पड़ती है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, नंबर बनाने के लिए नंबर क्या होगा अपना भाई, देखो टेन से मल्टीप्लाई करना किसको, टेन डिजिट को। टेन डिजिट क्या था हमारा, एक्स था, तो टेन से मल्टीप्लाई करोगे आप एक्स को, प्लस में ऐड क्या कर दोगे, यूनिट डिजिट। तो यहां पर यूनिट डिजिट क्या आपका एक्स है, सॉरी यूनिट डिजिट आपका फोर एक्स है, तो फोर एक्स ऐड कर दो। तो देखिए यहाँ पे टेन को एक्स से करते हैं टेन एक्स, प्लस में फोर को एक्स से करेंगे कितना हो जाएगा भाई, फोर एक्स। तो दोनों को जोड़ दो भाई, यहाँ पे कितना हो जाएगा, टेन और फोर फोर्टीन एक्स, ठीक है। अब यहां तक करने के बाद अब आपने यहां से एक्स की वैल्यू निकालनी है भाई। X plus four x is equal to ten दे रखा है, तो x और फोर एक्स कितने हो जाएंगे, टोटल कर दो भाई, यहाँ पे हो जाएंगे five x is equal to ten. Five multiply में उस साइड जाके भाई डिवाइड हो जाएगा, तो टेन बाई फाइव कर दो तो हमारा कितना आ जाएगा भाई, टू आ जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी है अभी यहाँ पे आपकी टू आई है, तो आपने यहाँ पर टू पुट कर देना भाई। तो फोर्टीन इंटू में टू पुट करोगे तो आपका क्या आ जाएगा आंसर भाई, ट्वेंटी एट आ गया। क्या आ गया, ट्वेंटी एट आ गया, यानी कि आपका ये फाइनल आंसर होगा यहाँ पे ट्वेंटी एट। और यहाँ पर देखें तो x की वैल्यू आपकी क्या है भाई, टू आई है, और टेन यूनिट डिजिट क्या हो जाएगी, टू इंटू फोर कर देंगे तो फोर इंटू टू हो जाएगा आपका एट। तो यूनिट डिजिट हो जाएगी आपकी एट और टेन डिजिट हो जाएगी, टेन प्लेसेस पे जो डिजिट है वो टू होगी, और आपका फाइनल आंसर आएगा ट्वेंटी एट यहाँ पर भाई, ठीक है। और ये हमारे यहाँ पे क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। इस क्वेश्चन में बस आपने सिंपली क्या ध्यान रखना है भाई, स्टेटमेंट को अच्छे से समझना है, यूनिट डिजिट और टेन डिजिट्स को अच्छे से मान लेना है, कंसीडर करके नंबर बनाना आना चाहिए आपको, टेन प्लेसेस डिजिट को टेन से मल्टीप्लाई करना है, यूनिट डिजिट जोड़ देनी है उसमें, बाकी जो भी आपको बोला है वैल्यू निकाल के पुट करनी है। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है भाई, same to same question number second भी है। क्वेश्चन नंबर सेकंड में भी ऐसे ही बोला है। देखिए यहाँ पे unit digit of a two digit numbers is three and seven. देखो क्या बोला है यहाँ पे, जो यूनिट डिजिट है of a two digit number वो कितना भाई, थ्री है। यूनिट डिजिट की वैल्यू अब की बार आपको तीन दी हुई है अभी, तो लिख लेते हैं यहाँ पर क्या लिखेंगे, यूनिट डिजिट है जो आपका भाई वो कितना दिया आपको अब की बार, थ्री दिया है। क्या दिया है, थ्री। बट आपको क्या नहीं दिया यहाँ पर, नहीं दिया है टेन डिजिट। क्या दिया है, टेन प्लेसेस पे जो डिजिट है वो दिया है। तो let us consider कर लेते हैं, let us consider ten places digit. Ten places digit क्या मान ली हमने यहाँ पर भाई, एक्स मान ली। क्या मान ली यहाँ पे, एक्स मान ली। उसके बाद देखिए क्या बोला है, seven times the sum of the digit, sum of digit, in digits का सम करेंगे तो सेवन टाइम्स हो जाएंगी, इनका किसके इक्वल, द नंबर इटसेल्फ, उसके नंबर के। तो ये यूनिट डिजिट है, ये टेन डिजिट है, तो इसका पहले नंबर बना लेना आपने। नंबर बनाने के लिए मैं हर बार बोलता हूं आपको क्या करना होता है भाई, नंबर बनाने के लिए करना होता है आपको यूनिट डिजिट को क्या करना है, राम से ऐसे रख लेना है, टेन प्लेसेस डिजिट को टेन से मल्टीप्लाई कर देना है। टेन प्लेसेस है एक्स, तो इसको क्या करेंगे, टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे भाई, और प्लस में यूनिट डिजिट कर देना है जो कि आपका पिछले वाला है, ये वाला, जैसे इसमें बताया था मैंने।
टेन प्लेसेस डिजिट को टेन से मल्टीप्लाई प्लस में यूनिट प्लेसेस को एज इट इज रखना है। तो यहाँ पर भी वही किया है, टेन प्लेसेस को टेन से मल्टीप्लाई और यूनिट डिजिट को एज रखा है, तो जोड़ के क्या हो जाएगा भाई ये टेन एक्स प्लस थ्री हो गया। अब अकॉर्डिंग टू कंडीशन चलते हैं भाई क्वेश्चन के, अकॉर्डिंग टू कंडीशन, कंडीशंस के अनुसार क्या बोला है भाई आपके यहाँ पर कि seven times the sum of the digit, इसका और इसका सम है जो लिख लेते हैं यहाँ पे, सम क्या होगा इनका भी एक्स प्लस थ्री होगा, ये एक्स है ये थ्री, इन दोनों का सम एक्स प्लस थ्री, ये कितना हो जाएगा सेवन टाइम्स हो जाएगा भाई, क्या हो जाएगा seven times is equal to किसके होगा, seven times the sum of the digit is the किसके equal, number itself, number, number क्या भाई आप कह रहा, नंबर आपका है यहाँ पर टेन एक्स प्लस थ्री के, किसके टेन एक्स प्लस थ्री के, ठीक है भाई। तो टेन एक्स प्लस थ्री के इक्वल हो जाएगा। और अब हमने यहाँ पर बस एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और आपका क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। सेवन को एक्स से करेंगे तो सेवन एक्स, सेवन को थ्री से करेंगे twenty one, ten x plus में थ्री, तो सेवन इस साइड प्लस का उस साइड जाके माइनस हो जाएगा भाई, और थ्री प्लस के साइड आके ट्वेंटी वन से माइनस हो जाएगा, ये तीन इस साइड आके माइनस हो गया, टेन एक्स उस साइड बचा था, और ये सेवन प्लस का उस साइड जाके भाई माइनस का सेवन एक्स, ट्वेंटी वन में से थ्री गए तो भाई एटीन बच जाएंगे यहाँ पर, और यहाँ पर टेन में से सेवन गया थ्री एक्स, थ्री मल्टीप्लाई में साइड आके भाई डिवाइड, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई यहाँ पे एटीन बाय में थ्री, काट दोगे तो थ्री सिक्स एटीन, तो एक्स की वैल्यू कितनी अभी आपके यहाँ पर छः आ गई, कितनी आ गई एक्स की वैल्यू छः आ गई। और आपने पुट कहाँ करनी है एक्स की वैल्यू नंबर में, आपको क्या बोला था फाइंड द नंबर, तो नंबर में जो वैल्यू थी वही पुट कर देंगे। एक्स की जगह पे यहाँ पर सिक्स पुट करना अब आपने, तो क्या देखा आपको टेन इंटू में एक्स की जगह पे छः प्लस में थ्री, सिक्स इंटू टेन करेंगे सिक्सटी प्लस में थ्री, सिक्सटी प्लस थ्री कितना हो गया भाई सिक्सटी थ्री, तो आपका जो रिक्वायर्ड नंबर होगा वो सिक्सटी थ्री होगा भाई, ठीक है। और बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन था जैसे पिछले वाला था, ऐसी कंडीशन दी हुई है, हमने ऐसे यूनिट डिजिट और टेन प्लेसेस डिजिट माननी है और उनको पुट कर देना, बिल्कुल ईजी है, ठीक है भाई। आई थिंक आपको ये समझ आ गया होगा, ईजी क्वेश्चन है बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए आपको क्या दिया अभी यहाँ पर, टू डिजिट नंबर है कोई भी जिसके अंदर बोला क्या है, digit at a unit places is thrice the digit in the ten places, the number exceed the sum of its digit by twenty seven। तो सबसे पहले क्या करेंगे भाई, यहाँ पर हमें बोला गया है कि कोई दो डिजिट का नंबर है जिसके अंदर जो डिजिट है at a unit places, unit place वाले डिजिट थ्राइस है किससे, the digit at the ten places. तो पहले टेन प्लेसेस डिजिट ही मान लेते हैं यहाँ पे, क्या मानेंगे भाई, let us consider ten places digit, ten places पे जो डिजिट है उसको मान लेते हैं वाई मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं भाई, वाई मान लो या एक्स मान लो, आपकी मर्जी है कुछ भी। तो अब यहां पर हमारे पास क्या होगा भाई, जो यूनिट प्लेसेस पे होगी, यूनिट प्लेस डिजिट क्या हो जाएगी भाई आपकी यहाँ पर, वो क्या बोला है, unit place digit is thrice, तीन गुनी हो जाएगी किससे, टेन डिजिट से। टेन डिजिट कितनी आपकी भाई, तो यूनिट कितनी हो जाएगी भाई, थ्री वाई, यानी कि तीन गुना होगी ना इसे, तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री टाइम्स। उसके बाद देखिए क्या बोला है, अब ten places the number exceed the sum of its digit by twenty seven. अब इनका जो सम होगा भाई, क्या होगा, सम होगा वो कितना एक्सीड करेगा, ट्वेंटी सेवन एक्सीड करेगा किससे, नंबर से। तो पहले नंबर बना लेते हैं भाई इसका। नंबर क्या हो जाएगा भाई, नंबर बनाने के लिए मैंने क्या बोला था, जो टेन प्लेसेस पे उसको दस से मल्टीप्लाई करते हैं भाई, टेन इंटू में वाई और प्लस में ऐड कर देते हैं भाई कितना, यूनिट प्लेसेस, यूनिट प्लेसेस आपका थ्री वाई। तो सोल्व कर लो इसे भाई, ten into y ten y, ten y plus में three y is equal to हो जाएगा भाई थर्टीन वाई, यह हो गया आपका नंबर। और सम क्या होगा भाई इनका, सम हो जाएगा इन दोनों को जोड़ना भाई, ठीक है, थ्री वाई प्लस में वाई। अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन के अंदर, अकॉर्डिंग टू कंडीशन क्या बोला है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन भी लिख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है, क्वेश्चन या अकॉर्डिंग टू कंडीशन, ठीक है, क्वेश्चन के अनुसार देखिए अब आपको क्या बोला है, ध्यान से लाइन देखनी है, क्या बोला है, इस तरह इस ये तो यहाँ तक तो हो गया था, ये भी यहाँ से the number exceed the sum, जो सम है ना, सम कहाँ ये रहा, थ्री वाई प्लस में वाई, ये क्या हो जाएगा, sum exceed the digit by twenty seven, twenty seven इसमें एक्सीड करेंगे तो ये किसके इक्वल हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा किसके, नंबर के। नंबर क्या था आपका, ये रहा थर्टीन वाई, किसके इक्वल हो जाएगा भाई ये थर्टीन वाई के। ये लाइन वापस रिपीट कर देता हूँ एक बार मैं, जो भी बोल ली इन्होंने, number exceed the sum of its digit by twenty seven, जो नंबर होगा ना, ये नंबर है जो यहाँ पर, ये नंबर, ये सम का कितना एक्सीड करना पड़ेगा ट्वेंटी सेवन, यानी कि नंबर तब इसके इक्वल होगा अगर हम सम में कितना एक्सीड, एक्सीड का मतलब होता है ज्यादा करना, अगर हम ज्यादा कर देते हैं नंबर सम के अंदर कितना ट्वेंटी सेवन, ठीक है भाई, जो नंबर है ये वाला नंबर है जो ये ये क्या कर रहा है, एक्सीड करेगा सम को, जो ये सम है थ्री वाई प्लस वाई वाला, इसको एक्सीड करेगा कितना ट्वेंटी सेवन, यानी कि ट्वेंटी सेवन बढ़ा देगा इसमें, तभी इसके इक्वल आएगा। अब यहाँ पर बस वाई की वैल्यू निकाल लो आप और फिर पुट कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। तो वाई की वैल्यू निकालते भी यहाँ पर क्या आएगी, वाई और थ्री वाई कितने हो गए भाई, फोर वाई हो गए, प्लस में twenty seven, four y plus twenty seven is equal to हो जाएगा भाई किसके, थर्टीन वाई के। अब ये साइड फोर वाई प्लस में तो साइड जाके माइनस हो जाएगा भाई, तो twenty seven is equal to thirteen y minus में फोर वाई। अब भाई माइनस कर लेते हैं, यहाँ से कितना बचेगा, तो thirteen y minus four y कितने हो गए भाई, नाइन वाई, इस साइड कितना बचा भाई ट्वेंटी सेवन, नाइन मल्टीप्लाई में साइड आके डिवाइड, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई ट्वेंटी सेवन बाई नाइन, काट दो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, वाई की वैल्यू आई है हमारे पास थ्री, कितनी आई है भाई थ्री, तो यहाँ पर पुट कर दो भाई, क्योंकि ये क्या था नंबर, नंबर में पुट करेंगे वाई की वैल्यू तो हमारा क्या निकल जाएगा नंबर, तो थर्टीन इंटू में वाई कर देंगे भाई, थर्टीन इंटू वाई की वैल्यू कितनी आई है तीन, तो थ्री पुट कर दो, थर्टीन थ्री से कितना हो गया भाई थर्टी नाइन, और ये हमारा यहाँ पर आ चुका है इसका आंसर। बिल्कुल ही सिंपल है, वही कंडीशन यूज किया, वही यूनिट प्लेसेस टेन प्लेसेस मानना हमने, और यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा भाई, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्या बोला अब आपको question number 4, a two digit number is 3 more than the 4 times the sum of its digit is 18 is added to the number then the reversed and find number. तो रिवर्स हो जाएगा। देखो भी कैसे करेंगे, रिवर्स वाले क्वेश्चन आ चुके हैं अब आपके पास। ये सिंपल क्वेश्चन थे, थोड़े से, से मुश्किल है, बिल्कुल है सेम टू सेम है, कुछ नहीं है चेंज इसमें। देखिए टू डिजिट नंबर है आपका, जिसमें आपको क्या दिया है, 3 more than the 4 times the sum of its digit. तो सबसे पहले आपने मान लेना भाई यहाँ पर टू डिजिट नंबर के अंदर यूनिट प्लेसेस और 10 प्लेसेस। तो मान लेते हैं भाई, let us consider, let us consider, मान लिया आपने यूनिट प्लेस पे क्या भाई, यूनिट प्लेस पे मान लेते हैं, यूनिट प्लेस डिजिट आपने x मान ली, क्या मान ली भाई x, ठीक है। और वही सेम टू सेम मान लेना आपने 10 प्लेस डिजिट, कौन सा भाई 10 प्लेस डिजिट आपने मान लिया y, क्या मान ली भाई y। तो नंबर और सम इन दोनों का क्या होगा, अब इनका अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चल पड़ते हैं भाई। According to question, according to question में देखो अब क्या बोला है, a two digit number, two digit number बना लो भाई इनका पहले। टू डिजिट नंबर, नंबर क्या होगा इनका, नंबर बनाने के लिए क्या करना पड़ता है आपको, 10 प्लेसेस वाले को 10 से मल्टीप्लाई, 10 इंटू में y और प्लस में यूनिट डिजिट, यूनिट कितनी है भाई x, तो x, तो क्या बन गया नंबर भाई 10y प्लस में x बन गया, ठीक है। अब सुनो आगे क्या करना है, a two digit number is 3 more than and 4 times the sum of its digit. जो नंबर है, ये वाला नंबर है जो ये 10y प्लस एक्स किसके इक्वल होगा भाई, इक्वल होगा किसके, 3 तो ज्यादा करना है और 4 गुना करना है, 4 टाइम्स बोला ना, 4 टाइम्स, तो 4 से मल्टीप्लाई करना किस चीज को करना भाई, सम को, किसको, सम को, इन दोनों के सम को। तो सम कर दो इसका, x प्लस वाई हो गया भाई, क्या हो गया x प्लस वाई। अब बोला क्या इसमें, वापस रिपीट कर रहा हूं मैं एक बार और लाइन ये कि बोला क्या है, इन दोनों के सम को, किसको, सम को क्या करना है, 4 तो टाइम्स करना है, क्या करना है 4 तो टाइम्स यानी कि 4 से मल्टीप्लाई और 3 मोर करना है, मोर का मतलब 3 ज्यादा ऐड करना है। समझे भाई, ये लाइन बहुत ही जरूरी है। यहां से क्या बोला है कि जो नंबर है, ये जो नंबर होगा, ये मैंने नंबर निकाला जो यहां से, ये नंबर, ये नंबर इक्वल किसके होगा, इनके सम के 4 टाइम्स, क्या बोला है 4 टाइम्स, यानी कि 4 से गुना करो सम को और प्लस में 3 मोर करो, 3 ज्यादा कर दो, ये किया मैंने, ठीक है। उसके बाद अब इसको क्या कर देते हैं, अभी सोल्व कर लेते हैं। 10y plus x is equal to multiply करो, 4 को x से करेंगे 4x, 4 को y से करेंगे 4y प्लस में 3। अब देखो यहाँ पे सारी चीजों को एक साइड ले जाते हैं हम, यहाँ पर 4 यहाँ पर प्लस में है, 4y भी प्लस में, साइड आके माइनस हो जाएगा भाई, तो 10y प्लस में x माइनस में 4x और माइनस में 4y is equal to 3। 10y में से 4y गए भाई तो कितने बच गए यहाँ पे, 6y बच गए, और x में से 4x गया भाई माइनस का कितना बच गया यहाँ पर, 3x बच गया, इज इक्वल टू 3 है। सभी में से 3 आ रहा भाई कॉमन, इन दोनों में से 3 कॉमन ले लेता हूं मैं, तो क्या आ जाएगा, कॉमन लूंगा, 3 कॉमन ले लिया, यहाँ से बच गए 2y और यहाँ से 3 कॉमन ले लिया तो x बच गया भाई इज इक्वल टू 3।
ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, थ्री को से डिवाइड में भेज देता हूँ, तो टू वाई माइनस में एक्स इज इक्वल टू कितना हो गया भाई, यहाँ पे वाई है ये, टू वाई माइनस में एक्स थ्री साइड गया भाई, थ्री बाई थ्री कट जाएगा तो वन आ जाएगा। तो क्या बची भाई इक्वेशन, टू वाई माइनस में x is equal to one. ये आपकी होगी यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन। क्या होगी भाई यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन मान लो इसको, ठीक है, क्योंकि अभी आगे एक और इक्वेशन बनेगी फिर उनको सोल्व करना आपने। तो देखो भाई ध्यान से, हमने कहाँ तक कर लिया अभी क्वेश्चन, हमने कर लिया भाई इसको सम ऑफ इट्स डिजिट, यहाँ तक हमने इसकी स्टेटमेंट पूरी कर ली है। अब नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट से एक और इक्वेशन बनानी है, फिर उन दोनों को यूज करके अपना नंबर आ जाएगा। तो सबसे पहले अब यहाँ देखिए, if 18 is added to the number, अगर मैं नंबर में 18 ऐड कर दूं तो इट्स डिजिट आर रिवर्स, तो डिजिट इसकी रिवर्स हो जाएगी। नंबर में 18 ऐड करना है, देखो भाई नंबर क्या आपका ये दे रखा है यहाँ पे, इसमें आपने 18 ऐड करना है, तो लिखो यहाँ पर according to condition, according to question, वापिस एक और बार क्या लिखोगे यहाँ पे, अब ये आपका नंबर है, इसमें आपने क्या करना है, टेन वाई प्लस एक्स में आपने ऐड कर देना है कितना भाई, आपने यहाँ पर ऐड करना होगा 18। कितना करना भाई ऐड यहाँ पे आपको 18 बोला तो 18 ऐड करो। देखो बोला ना, if 18 is added to the number, number में, इस नंबर में, ये नंबर था ना हमने जो माना था नंबर, इस नंबर में 18 ऐड कर दिया तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा किसके भाई, डिजिट्स आर रिवर्स, तो उसकी डिजिट को रिवर्स करके। अब देखो जहां पर y है यहां पर x कर दो, जहां पर x है वहां पे y। 10 के साथ रिवर्स का मतलब होता है एक्सचेंज कर देना, रिवर्स उल्टा हो जाता है भाई, y की जगह पे x आ जाएगा, 10 के साथ x आ गया प्लस में, और x की जगह पे y आ जाएगा, क्या आ जाएगा y, नंबर रिवर्स हो जाएगा यहाँ पे, यानी कि यहाँ पर y था ना, यहाँ पर आ गया x, और यहाँ पर x था तो यहाँ पे आ गया y। रिवर्स का मतलब ये होता है भाई, नंबर को रिवर्स कर देंगे अगर इसमें 18 जोड़ेंगे तो। अब इससे भी हमने क्या कर लेनी है इक्वेशन से, इसको भी एक सिंपल इक्वेशन बना लो भाई, ये दोनों के दोनों साइड प्लस में इस साइड आके, ये या दोनों प्लस के साइड जाके माइनस हो जाएंगे, तो 18 इस साइड बचा भाई। अब एक काम करो, इन दोनों के साइड ले आओ भाई, टेन वाई टेन वाई और प्लस में एक्स तो इस साइड था ही, ये टेन एक्स इस साइड आके माइनस हो गया भाई, और ये वाई साइड आके माइनस, और एटीन इस साइड प्लस का था उस साइड जाके माइनस भाई, ठीक है। मैंने ये किया, देख लो भाई मैंने क्या किया, जो 18 था ये प्लस का उस साइड जाके माइनस कर दिया, और इन दोनों को प्लस के से साइड ला के माइनस कर दिया। अब टेन वाई में से एक वाई गया भाई, नाइन वाई बचा, कितना बचा नाइन वाई। उसके बाद एक्स में से टेन एक्स माइनस करेंगे तो माइनस का नाइन एक्स, ठीक है ना, जो बड़ा है उसका साइन आएगा और माइनस हो जाएंगे, इज इक्वल टू क्या भाई माइनस के एटीन। अब इन दोनों से नाइन कॉमन आ रहा भाई, तो नाइन कॉमन ले लीजिए, y माइनस में x is equal to minus का एटीन, ठीक है भाई। नाइन मल्टीप्लाई में उस साइड जाके डिवाइड, तो y minus x is equal to किसको हो जाएगा भाई माइनस एटीन बाई में नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, माइनस का टू आ गया भाई, कितना आ गया माइनस का टू, तो y माइनस में x is equal to हो जाएगा यहाँ पर माइनस का टू। तो ये हो जाएगी आपकी भाई इक्वेशन नंबर टू।
अब यहाँ पर हमने कितनी इक्वेशन निकाल ली अभी, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू। अब इन दोनों इक्वेशनों को सोल्व करके हमने यहाँ सर x की वैल्यू भी और y की वैल्यू भी निकालनी है, ठीक है। तो क्या करेंगे यहाँ पर भी देखो, अब यूज यही कर देता हूं मैं, use equation one and two, equation one और टू का यूज करो भाई। देखो अब यहाँ पर क्या दे रखा हमें उसका यूज करेंगे। पहले जो चीजें दी है वो लिख लेते हैं यहाँ पे। पहले इक्वेशन वन लिखते हैं, क्या लिखा है यहाँ पे, टू वाई माइनस में x is equal to one, ये लिख रखा है, ठीक है। उसके बाद अब ये वाला भाई जो दे रखा तुम्हें, y माइनस में x is equal to minus two. अब देख लीजिए हम इसको एलिमिनेशन मेथड से सोल्व करेंगे भाई, यानी कि दोनों को काट कर जो एक चीज कट जाएगी उस दूसरे वाले का आ जाएगा। तो साइन चेंज करते हैं पहले कट करने से पहले, ये प्लस का भी y यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये माइनस है प्लस हो जाएगा, ये माइनस है ये प्लस हो जाएगा, ठीक है, ये करना है। अब देखो x प्लस का हो चुका है और y माइनस, x यहाँ पे प्लस का और यहाँ पर माइनस का, तो कट गया भाई, क्या हो गया ये कट गया पूरे का पूरा। क्या बचा यहाँ पर, टू वाई में से y माइनस कर दो तो y बच गया, क्या बच गया भाई, y बच गया, इज इक्वल टू प्लस का टू है और प्लस का वन है तो थ्री हो गया, तो y की वैल्यू कितनी आ गई भाई, थ्री आ गई यहाँ पर, y की वैल्यू कितनी आ गई, थ्री। तो आपने क्या कर देना है, इस y की वैल्यू थ्री को इसमें से कहीं पे पुट कर सकते हो आप, जैसे यहाँ पुट कर दो y की वैल्यू पहली इक्वेशन में, तो टू इंटू में y की वैल्यू थ्री है भाई, माइनस में x is equal to one, तो टू थ्री जा सिक्स हो गया भाई, माइनस का x उस साइड जाके प्लस, तो x प्लस वन, वन तो पहले था, वन इस साइड आके माइनस, तो six minus one is equal to x, तो x की वैल्यू कितनी आ गई भाई यहाँ पर आपकी आ जाएगी फाइव आ जाएगी, कितनी आ जाएगी x की वैल्यू यहाँ पर आपकी फाइव आ गई भाई, ठीक है, x की वैल्यू फाइव आ गई, y की वैल्यू थ्री आई है, x की वैल्यू फाइव आई है, तो पुट कर दो नंबर में, नंबर क्या था आपका, ये रहा भाई नंबर, यहाँ पर नंबर आपका ये रहा यहाँ पर, तो नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे टेन, y की जगह पे, y की जगह पे y की वैल्यू रखो भाई कितनी है, थ्री है, तो यहाँ पे थ्री रखोगे, प्लस में x की वैल्यू यहाँ पर कितनी है भाई फाइव, तो x की वैल्यू यहाँ पर फाइव रख दो, तो सोल्व करो भाई, टेन थ्री ज़ा थर्टी और प्लस में फाइव, तो थर्टी प्लस फाइव कितना हो जाएगा भाई, थर्टी फाइव हो जाएगा। थर्टी फाइव आपका यहाँ पर फाइनल आंसर आ जाएगा भाई, ठीक है, ये थर्टी फाइव हो जो आपका ये फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि हमने नंबर फाइंड आउट करना था ना, तो हमारा ये नंबर आ जाएगा, ठीक है भाई। बिल्कुल ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर किसी बच्चे को प्रॉब्लम आए भाई यहाँ पर ये कैसे किया हमने, तो इसका दूसरा मेथड भी होता है, मैं एक बार वो भी बता देता हूँ, अगर जिसको वो पसंद आए तो वो भी कर सकते हो आप, ठीक है। देखो यहाँ पर हमारी इक्वेशन वन ही आ गई थी, इक्वेशन नंबर टू आ गई थी, उसके बाद आप सब्सटीट्यूशन मेथड भी यूज कर सकते हो, यानी कि इसमें से एक वैल्यू को निकाल कर दूसरी में सब्सटीट्यूट कर दो। मैं यहाँ पर एक बार थोड़ा साइड में बता देता हूँ थोड़ा सा, ये ये क्या ऑल्टरनेट मेथड है भाई, आगे एक्स और वाई वैल्यू निकालने का। देखो यहाँ पर क्या कर सकते हैं हम, ये है y minus x is equal to minus two, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, y की वैल्यू निकाल सकते हो या x की, जैसे यहाँ पर x की निकाल सकते हो आप, x की वैल्यू क्या आएगी, x उस साइड चला जाएगा भाई, Y plus में two is equal to x. देखो मैंने क्या किया, अब माइनस का x है उस साइड जाके प्लस हो गया, प्लस हो गया, माइनस का टू इस साइड आके प्लस का टू हो गया, तो x की वैल्यू कितनी है अभी, y प्लस टू, कितनी है, y प्लस टू। अब उस इक्वेशन जो x की वैल्यू है उसको यहाँ पर पुट कर सकते हो आप इस x की जगह पे। देखो भाई टू वाई तो लिखा है शुरू में, टू वाई लिख दो, माइनस में x, x क्या हुई आपका ये रहा, माइनस का y और माइनस का टू, क्योंकि बाहर माइनस था ना, देखो ये x से पहले माइनस था तो इस माइनस ने इन दोनों को माइनस कर दिया, इज इक्वल टू किसके भाई, वन के, किसके भाई, वन के। देखो सोल्व कर लो इसे, अब टू वाई में से वाई गया भाई, कितने बचे वाई, माइनस का टू साइड जाके प्लस, तो वन प्लस में टू कितना हो गया थ्री, तो वाई की वैल्यू थ्री। देखो वाई की वैल्यू थ्री आई, यहाँ पर भी थ्री आई थी, तो वो भी मेथड यूज कर सकते हो अगर आपको एक काटने पीटने का थोड़ा नहीं आ रहा हो अच्छे से समझ, तो y की वैल्यू इस तरीके से भी निकाल सकते हो। y की वैल्यू थ्री निकल गई तो फिर उसके बाद तो इसी में पुट करना आपने, पुट कर दो तो x की वैल्यू फाइव। ये ना करके आप ये भी कर सकते हो, ये भी बिल्कुल ईजी है, ठीक है। तो जो आपको अच्छा लगे वो कर लेना y की वैल्यू निकालने के लिए, ठीक है भाई। और यहाँ पर हमारा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है भाई, ठीक है।